हेलो एवरीवन, आज है सेवन दिसंबर और आज इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं Paytm के बारे में। देखिए, Paytm के शेयर में आज सत्रह परसेंट का बहुत बड़ा फॉल देखने को मिला है। हालांकि बीस परसेंट तक की गिरावट ये दिखा चुका था, कोशिश कर रहा है, अटेम्प्ट कर रहा है ऊपर जाने की, लेकिन हर बार ये गिर रहा है। और इससे पहले भी वॉरेन बफेट ने भैया चालीस परसेंट लॉस में Paytm के शेयर्स बेचे थे। और वीडियो में बात करेंगे कि आज की इस गिरावट की वजह क्या है, क्योंकि वॉरेन बफेट वाली जो खबर थी वो तो भाई साहब पुरानी खबर हो गई, दो हफ्ते पहले की वो खबर हो गई। तो देखिए, वीडियो को शुरू करूँ उससे पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ अभी इसे सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आगे भी बहुत सारे वीडियोस हैं जो आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेंगे। तो देखिए, Paytm का जो शेयर है ये तकरीबन छः सौ अस्सी रुपये के आसपास आ चुका है। बड़ी गिरावट आई, हालांकि छः सौ पचास रुपये पर भी गया था आज ये। और पिछले एक महीने में देखोगे तो तेईस परसेंट का फॉल है। और देखा जाए तो ये इसी रेंज के आसपास था, ठीक है, और मतलब ये ऑलमोस्ट नौ सौ से, मतलब साढ़े आठ सौ से नौ सौ की रेंज में था, ठीक है। और आज एक ही खबर ने इसको तोड़ के रख दिया है। पिछले एक साल में देखोगे तो गिराव तेज़ी है, तैंतीस परसेंट की तेज़ी है। एक टाइम था जब इसने पाँच सौ रुपये से बेहतरीन रफ्तार पकड़ी थी और लंबे समय तक इसने आठ सौ से नौ सौ का जो लेवल है वहाँ पर कोशिश करी थी रुकने की। हालांकि नौ सौ नब्बे रुपये तक भी ये गया था, बाद में कुछ टाइम रुका और आज एक झटके में बहुत बड़ी गिरावट आ गई। कह सकते हैं कि ये लेवल जो था वो इससे पहले इसी साल अप्रैल मई के दौरान था, एक अच्छी रफ्तार उसके बाद दिखाई थी इसने और अभी गिरावट देखने को मिल रही है। पाँच साल का ग्राफ देखो तो भाई साहब गिरावट तो है, यहाँ पर काफ़ी बड़ी गिरावट है, क्योंकि हम सब जानते हैं कि भाई साहब बहुत हाई वैल्यूएशन के ऊपर इसके आईपीओ को लाया गया था और लगातार उसके बाद ये गिरा भी था। और देखो, एक इनिशियल स्ट्रॉन्ग सपोर्ट पाँच सौ रुपये के आसपास ज़रूर नज़र आता है, लेकिन पाँच सौ रुपये का लेवल मुझे नहीं लगता कि इतना जल्दी ये दिखा देगा। हो सकता है कि ये छः सौ रुपये के लेवल तक जाए, लेकिन वहाँ से एक बाइंग भी लौटती हुई आपको नजर आएगी। यहाँ पर गिरावट की जो सबसे बड़ी वजह है, आज बीस परसेंट का फॉल Paytm में देखने को मिला, क्योंकि भैया जो पोस्टपेड लोन्स है, ठीक है, वहाँ पर एक स्लो डाउन यहाँ पर आने वाला है, क्योंकि इन्होंने खुद डिसाइड किया, ठीक है। यहाँ पर देखो, खबर कुछ इस तरीके से है कि कंपनी ने अनाउंस किया है plans to slow down its small ticket postpaid loans, ठीक है, while it look to expand its high ticket personal loans and merchant loan. Company जो है वो जो, जो छोटे टिकट वाला, जो छोटे टिकट वाला जो पोस्टपेड लोन है उसको काफ़ी कम करेंगे यहाँ पर और फोकस करेंगे, इंक्रीज करेंगे हाई टिकट पर्सनल लोन की तरफ और मर्चेंट लोन की तरफ। हालांकि डिसीजन उनके लिए अच्छा नहीं रहा है, क्योंकि इसके ही बाद इनके जो रेवेन्यू एस्टिमेट है वहाँ पर कटौती नज़र आ रही है। अगर आप देखो तो company said at its analyst meet that its postpaid loan could fall to half. इनकी जो पोस्टपेड लोन है वो आधी तक हो सकती है, but it would not have any impact on margin और रेवेन्यू। हालांकि कंपनी के Paytm के एनालिस्ट ने बोला है, ठीक है।
कि इससे मार्जिन पर रेवेन्यू पे कोई उतना बड़ा असर नहीं पड़ेगा। या हालांकि जो ब्रोकरेज फर्म जेफरीज है उनका ये कहना है कि Paytm का जो ये, ये जो डिसीजन है, जो buy now and pay later वाला जो बिजनेस है, came as a lending partner. यहाँ पर तो आरबीआई का जो रिसेंट मूव था ना अनसिक्योर्ड लेंडिंग की तरफ, ठीक है, आरबीआई ने वार्न किया था कि भैया जो भी अनसिक्योर्ड लेंडिंग कर रहे हो आप, ठीक है, उसको कम करो आप यहाँ पर। और उसके चलते भी कह सकते हैं ये डिसीजन यहाँ पर हुआ ज़रूर है। और यहाँ पर जेफरीज ने ये भी कहा है कि even though the management plan to partially offset its scaling up the high ticket personal loan and merchant loan, the Jefferies feel that कि जो बिजनेस आने वाले टाइम में जो होगा, ये जो बाय now पे लेटर वाला, इसके जो नॉर्म्स को और ज़्यादा स्ट्रिक्ट करा जाएगा यहाँ पर। और हालांकि देखा जाए तो अभी भी जो टारगेट है, बाई कॉल है उनका यहाँ पर एक हज़ार पचास रुपये का टारगेट नज़र आ रहा है। गोल्डमैन सैक्स की तरफ अगर बात करें तो उनकी न्यूट्रल रेटिंग है, आठ सौ चालीस रुपये का टारगेट है। और मॉर्गन स्टैनली की बात करें तो उनका भी यहाँ पर आठ सौ तीस रुपये का टारगेट नज़र आ रहा है, इक्वल वेट की रेटिंग उनकी है। मोतीलाल ओसवाल की तरफ से ये कहा गया है कि इनका जो डिसबर्समेंट होगा लोन का वो लाइक वो डिक्लाइन होगा, जो मंथली चार हज़ार पाँच सौ करोड़ होने वाला है, जो पहले तकरीबन तकरीबन छः हज़ार करोड़ के आसपास हुआ करता था। इवन Paytm अगर आप देखो तो मंथली जो है कंपनी, सॉरी क्वार्टरली कंपनी साढ़े तीन से चार लाख कस्टमर्स को ऐड भी कर रही है, वो भी शायद थोड़ा बहुत कम होगा यहाँ पर, वो भी कम होगा यहाँ पर। तो देखिए आज की सबसे बड़ी गिरावट की वजह जो डिसीजन है इनका भाई साहब, जो pay now buy sorry buy now pay later वाला जो है उसको कहीं ना कहीं और सख्त बनाने वाले हैं, और जिसके चलते जो स्मॉल टिकट लोन है वहाँ पर ये अपना मतलब, मतलब स्लो डाउन करने का इनका प्लान है। इससे पहले अगर आप देखो तो दो तीन हफ्ते पुरानी ये खबर है, ठीक है, दो हफ्ते पुरानी खबर है ये कि वॉरेन बफेट भाई साहब दुनिया के सबसे बड़े इन्वेस्टर माने जाते हैं, उनका जो बर्कशायर हैथावे है उन्होंने Paytm से फुल्ली एग्जिट ले लिया है, और वो भी 600 करोड़ के लॉस में, 600 करोड़ के लॉस में। हालांकि अभी तो वो शायद प्रॉफिट में ही होंगे, क्योंकि देखा जाए तो जब उन्होंने एग्जिट लिया था तब शेयर आठ सौ पचहत्तर के करीब ट्रेड कर रहा था, ठीक है। तो यहाँ पर देखो तो एज सितंबर 2023 बर्कशायर बर्कशायर की जो होल्डिंग थी 2.46% की होल्डिंग थी Paytm में, अभी फुल्ली एग्जिट हो चुके हैं ये। और दूसरी तरफ देखो अगर किसी ने बेचा है तो किसी बड़े फंड हाउस ने ख़रीदा भी होगा, तो थोड़ी थोड़ी क्वांटिटी में कोपाल मार्जिन इन्वेस्टमेंट की बात करें तो seventy five point seventy five lakhs उन्होंने ख़रीदे हैं, और भी कुछ यहाँ पर है थोड़ी थोड़ी क्वांटिटी में ख़रीदने वाले, लेकिन बड़ा इन्वेस्टर एग्जिट कर चुका है और काफ़ी अच्छे टाइम पे एग्जिट करा है उन्होंने, क्योंकि आठ सौ पचहत्तर में एग्जिट कर चुके थे ये, और शेयर अभी भैया गिर चुका है, काफ़ी बड़ी गिरावट है। Paytm को लेकर अगर बात करी जाए तो भाई साहब Paytm में इसका जो पी है वो नेगेटिव, हालांकि 86% एनालिस्ट कहते हैं खरीदारी करो, पी नेगेटिव में है यहाँ पर। होल्डिंग को लेकर बात करें शेयर होल्डिंग को, तो प्रमोटर एज सच यहाँ पर कोई है नहीं, ठीक है। विजय शंकर शर्मा है ज़रूर, लेकिन डेफिनेटली उनकी होल्डिंग एज ए प्रमोटर के तौर पर नहीं है यहाँ पर। यहाँ पर 2.79% म्यूचुअल फंड के पास है, 1.27% डोमेस्टिक के पास है, 60.92% एफ आई एस के पास है और बड़ी क्वांटिटी एक्चुअली में एफ आई एस की तरफ से बेची गई है। जून क्वार्टर में ये 72.12% की होल्डिंग थी, अभी ये घट के 60.92 पर आ चुकी है। आपको बता दें कि इससे पहले आंट ग्रुप जो था अलीबाबा वाला, वो भी एग्जिट कर चुका था। अभी बर्कशायर हैथावे वाला जो है वो भी एग्जिट कर चुका है। तो शायद अगला जब शेयर होल्डिंग पैटर्न अपडेट होगा तो यहाँ पर और एफ आई एस की होल्डिंग आपको कम होती नज़र भी आ सकती है। यहाँ पर जो बड़ी क्वांटिटी खरीदी गई है वो अदर पार्टीज की तरफ से आई है। 16.49% की जो होल्डिंग थी उनकी वो बढ़कर 26.74 पर आ चुकी है। तो बड़ी क्वांटिटी वहाँ पर आई है। हालांकि म्यूचुअल फंड के पास बहुत कम है 2.79 और डोमेस्टिक के पास ही 1.27% की ही होल्डिंग है। एफ आई एल से बहुत ज़्यादा डिपेंड है ये। और जिस तरीके से बड़े बड़े इन्वेस्टर्स अगर एग्जिट करें, जैसे कि आंट ग्रुप एग्जिट कर गया, अब वॉरेन बफेट वाला बर्कशायर हैथावे एग्जिट कर गया, तो कहीं ना कहीं भैया थोड़ा बहुत दिक्कत में नज़र आ सकता है ये। वॉल्यूम देखा जाए तो आज भैया वॉल्यूम भी बहुत बड़ी क्वांटिटी में रहे, तकरीबन तकरीबन 2.5 करोड़ के शेयर ट्रेड होते नजर आ रहे हैं। शायद मार्केट जब क्लोज होगा और बड़ी क्वांटिटी में शेयर आपको ट्रेड होते नजर आएंगे। इतना ही नहीं, according to money control user 25% लोग कह रहे बेचो और भाग जाओ, 50% लोग कह रहे खरीदारी करो, 25% लोग होल्ड करने की भी बात कर रहे हैं। और जहाँ तक डिविडेंड की बात करें तो भाई साहब वो आपको पे नहीं करेगा ये। और कंपनी के अगर हम क्वार्टरली परफॉर्मेंस देखें तो भाई साहब बहुत अच्छे तरीके से इंक्रीज हुए हैं, उसमें कोई शक की बात नहीं। रेवेन्यू वाइज रेवेन्यू वाइज बहुत बड़ा ग्रोथ कह सकते हैं कि धीरे धीरे आया ज़रूर है, लेकिन प्रॉफिट वाइज अगर हम देखें तो अभी भी कंपनी में उस तरीके का ग्रोथ नहीं है, अभी भी वो नहीं है, लॉस मेकिंग है कंपनी। लेकिन देखते हैं कि आने वाले टाइम में बहुत बड़ा यूज़र बेस है ज़रूर, और जो लोन वाला सेगमेंट है वो मुझे इनका पसंद आता है। आने वाले टाइम में अगर उसको अच्छे से टैप कर पाएंगे तो फ्यूचर इनका बेहतर हो सकता है, लेकिन अगर नहीं कर पाएंगे तो दिक्कत होगी। और बीच बीच में जो आरबीआई की तरफ से नई नई गाइडलाइंस आ रही है वो डेफिनेटली ध्यान देने वाली होगी इनके लिए, अनसिक्योर्ड लोन वाली और कई सब तरीके की जो यहाँ पर बन के निकल कर आ रही है। ओवरऑल Paytm मेरे हिसाब से कंपनी ख़राब तो नहीं है, हालांकि वैल्यूएशन के ऊपर हम क्वेश्चन कर सकते हैं, कंपनी के बिजनेस के ऊपर मुझे लगता नहीं कि कोई इतनी बड़ी दिक्कत आने वाली है शॉर्ट मतलब शॉर्ट टर्म और लॉन्ग टर्म के लिहाज से। तो खरीदारी करी है, ऑलरेडी काफ़ी गिर चुका है, बने रह सकते हो। लेकिन जहाँ तक बात आती है फ्रेश बाइंग की, मेरे हिसाब से मैं छः सौ रुपये के लेवल का वेट करना चाहूँगा, ये मेरा मानना है। जल्दबाजी नहीं करना, दूर बैठो तमाशा देखो, सिंपल सी बात है। देखिए कि, कि अभी आरबीआई जिस तरीके से अनसिक्योर्ड लोन को लेकर नई नई चीज़ें निकाल रही है, उसको लेकर कंपनी किस तरीके से अपने आप को स्विच मोड में लेकर आती है और उसका क्या इंपैक्ट पड़ता है बाजार पर, वो भी देखना ज़रूरी होगा। और ये कंपनियां जो है वो जो स्टार्टअप वाली कंपनी है वो किस तरीके से इस सारी चीज़ों को एब्जॉर्ब कर पाती है, तो नज़र रखिए। और अभी वेट एंड वॉच, सिंपल सी बात है। और बाय ऑन डिप्स की जो शुरुआत है वो शायद छः सौ रुपये के आसपास से हो सकती है, ये मेरा मानना है। बाकी मर्जी आपकी है। वीडियो को यहीं पे एंड करूंगा। पसंद आया हो तो लाइक करो, शेयर करो, चैनल अगर पहली बार है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। और Paytm के बारे में आप क्या सोचते हैं वो भी आप मुझे कमेंट में लिख के बता सकते हैं। Thank you.